आज के अखबार में खबर छपी कि ऑक्सीमीटर के दाम डिमांड के बाद डबल रेट के हो गए। यानी कि जो ऑक्सीमीटर छोटा सा सात सौ, आठ सौ रुपये का मिलता है, अब वो हज़ार से दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार का मिल रहा है। कई जगह पर मिल भी नहीं रहा है। जो सिलेंडर हैं गैस के, वो चालीस हज़ार, पचास हज़ार रुपये की खबर आ रही है। जो रेमडेसिविर इंजेक्शन है, वो सत्तावन हज़ार, पैंतालीस हज़ार, चालीस हज़ार एक वायल का ऐसा रेट आ रहा है। और यहाँ तक भी खबर आ रही है कि जो बेड हैं, वेंटिलेटर वाले बेड हैं, उनको बुक कराने के लिए या उनको ज़्यादा पैसे देकर वो रिजर्व कराए गए हैं। बहुत सारी खबरें फ़ोन पे, दोस्तों से, जानकारों से, अखबार से मिल रही हैं। और जो लोगों को इस चीज़ की आवश्यकता है, जो लोग बीमार हैं, उन तक चीज़ें नहीं पहुँच रही हैं। मतलब चीज़ें देश के अंदर हैं, चीज़ें मार्केट के अंदर हैं, मगर जिनको ज़रूरत है वहाँ तक पहुँच नहीं पा रही है और जिनको ज़रूरत नहीं है उन्होंने स्टॉक करके रखा हुआ है। सीधा सीधा अगर मैं कहूँ तो मैनेजमेंट नहीं है, यानी कि चीज़ों के वितरण की व्यवस्था नहीं है, कोई सेंट्रलाइज सिस्टम नहीं है, कोई ये कहने वाला नहीं है, पूछने वाला नहीं है कि पूरे देश में कितने गैस के सिलेंडर कहाँ कहाँ हैं, पूरे देश में जो दवाइयाँ हैं वो कहाँ कहाँ पर हैं, कहाँ ज़्यादा दवाइयाँ हैं, कहाँ ज़्यादा ज़रूरत है, वहाँ से कैसे मंगाई जाएँ, कैसे ना मंगाई जाएँ। ज़रूरत के लोगों को चीज़ें मिलनी चाहिए पहले, जो ज़रूरत के लोग नहीं हैं, जो उसको रिजर्व या एडवांस रखना चाहते हैं, उनको वो चीज़ें दे देनी चाहिए। पिछली मारामारी में जो कोरोना की एक और दो लहर आई थी, मार्च में और अप्रैल 2020 में और उसके बाद अक्टूबर नवंबर में, काफ़ी लोगों ने ये छोटी छोटी आइटमें खरीदी थी। जैसे ये ऑक्सीमीटर है, ये बहुत सारे लोगों के घर में बेकार पड़े हुए हैं, मगर उन लोगों को ये बताने के लिए कोई जगह नहीं है कि हमारे पास ऑक्सीमीटर है, अभी काम नहीं आ रहा है, तो जिसको आवश्यकता है वो ले जाए। बहुत सारे लोगों ने पिछली बार सिलेंडर खरीदे थे, कुछों के रहत खरीदे हुए रहते भी हैं, कुछ सिलेंडर गैस के तुरंत बनाए भी जा सकते हैं, बदले भी जा सकते हैं, मगर कोई सेंट्रलाइज सिस्टम अभी तक भी इस महामारी में नहीं आया है जो ऐसा अनाउंसमेंट आए कि ये एक सेंट्रल बॉडी है, ये महामारी का एक आपातकालीन मैनेजमेंट है, इस मैनेजमेंट में तीस चालीस पचास हज़ार लोग लगे हुए हैं, इसकी एक वेबसाइट है, इसका एक ऐप है, कोई आदमी अगर बीमार होता है तो वो अपनी खबर इस पर दे, उसके आसपास में जो चीज़ें अवेलेबल होंगी वो उसे मिल जाएंगी, कितने बेड कहाँ पर हैं, कितने डॉक्टर कहाँ पर हैं, कौन सी दवाई किससे पूछना है, किससे फ़ोन पे बात करनी है।
इतना बड़ा देश और इतना बड़ा सिस्टम होने के बाद भी आपातकाल इमरजेंसी का कोई सिस्टम नहीं है। यानी कि सारे हॉस्पिटलों को जोड़ने का, चाहे वो प्राइवेट हैं चाहे वो गवर्नमेंट हैं, या जो पब्लिक के पास साधन हैं मौजूद हैं, या जो पब्लिक के पास बेकार में दवाइयाँ लोगों के घर पड़ी रहती हैं, जैसे किसी ने दवाई खरीद के रख ली है, फालतू है, काम नहीं आई है, वो अब काम आ सकती है, मगर वो अपनी दवाई को दे किसको, वो अपना ऑक्सीमीटर किसको दे, वो अपना गैस का सिलेंडर दे किसको, क्योंकि हर एक आदमी को ये लगता है कि अगर मुझे ज़रूरत पड़ेगी तो मुझे कैसे मिलेगा। इस चिंता की वजह से जो ठीक लोग हैं उन्होंने इसको दबा के रखा हुआ है, वो नहीं देना चाहते, क्योंकि उनको ये भरोसा नहीं है कि कल को अगर उनको ज़रूरत पड़ेगी तो उनको मिलेगा कैसे। ये आपातकालीन सिस्टम जो मैनेजमेंट के स्टूडेंट हैं, यहाँ इतनी टॉप यूनिवर्सिटी हैं, IIM, ये दरअसल बेकार हैं, कूड़ा हैं, अगर ये आपातकाल में देश में कोई मैनेजमेंट नहीं दे सकती हैं, या जो ये सिस्टम है जिसको सिस्टम कहा जा सकता है वो बेकार है, कूड़ा है, अगर वो इस महामारी में, इस डिजिटल मीडिया के पूरे के पूरे युग में एक ऐसी वेबसाइट रातों रात नहीं बना सकता, या एक ऐप ऐसा नहीं बना सकता, या सारे सिस्टम को नहीं जोड़ सकता, या सारे लोगों को मदद के लिए हज़ार दो हज़ार फ़ोन लाइन नहीं खोल सकता, या डॉक्टरों को नहीं बैठा सकता, तो ये मारा मारी ऐसा लगता है कि जैसे जानबूझ के क्रिएट की जा रही है, बढ़ाई जा रही है। क्योंकि महामारी में और युद्ध के समय सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होता है वो व्यापारियों को होता है। लोगों को चीज़ों की आवश्यकता होती है, लोग डर जाते हैं, वो उसको इकट्ठा करते हैं और वो दाम डबल ट्रिपल चौबल कर देते हैं। एक रेमडेसिविर का इंजेक्शन जो एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार का आता है, वो पैंतालीस हज़ार, सत्तावन हज़ार, साठ हज़ार तक में जा रहा है। नकली है या असली है इसका भी पता है नहीं। तो इसलिए इन सब चीज़ों को रोकने के लिए अगर सिस्टम कारगर नहीं होगा, लोगों की नीयत ठीक नहीं होगी, तो महामारी विनाश में बदल जाएगी, तो महामारी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। ये ठीक ऐसे है जैसे कोई सड़क पे जब रेल की क्रॉसिंग होती है तो एक तरफ के जाने वाले जो लोग हैं वो एक तरफ रुक जाते हैं और उधर से आने वाले जो लोग हैं उस साइड में रुक जाते हैं। तो जैसे ही रेल की क्रॉसिंग पे फाटक खुलता है, बैरिकेड खुलता है, तो सब आसानी से निकल जाते हैं। मगर कुछ बेवकूफ़ लोग अगर आने वाली लाइन में जाने वाला ट्रैफिक फंसा दें, दोनों तरफ से फंसा दें, तो क्या होता है कि रेल की लाइन जब खुलती है, बैरिकेड खुलते हैं, तो ना ट्रैफिक इधर से जा पाता है और ना ट्रैफिक उधर से आ पा जाता है। ये कुछ गधे टाइप के जो लोग होते हैं जो मिसमैनेजमेंट करते हैं, जिनको लगता है कि वो जल्दी पहुंच जाएंगे, कोई जल्दी नहीं पहुंच पाता। और कई बार तो ऐसा होता है कि बीच में ही दूसरी ट्रेन आ जाती है और कई बार टक्कर होकर लोग मर भी जाते हैं।
इसलिए अगर ये भारत एक अच्छा देश है, यहाँ IIM जैसी इंस्टीट्यूट हैं और यहाँ हज़ारों स्टूडेंट निकलते हैं आईआईटी से और IIM से, तो उन सबको मिलाकर एक मौका ऐसा होना चाहिए कि आपातकाल में आपात मैनेजमेंट करने की क्षमता को चेक करना चाहिए कि ऐसी महामारी में क्या वो इसको रेगुलेट कर सकते हैं या नहीं। कोई बहुत बड़ी मुसीबत की बात नहीं है, इतने सारे काबिल लोग हैं, अगर उनको सिस्टम काम पे लगा दे तो ये जो महामारी अफरा तफरी फैल रही है ये 24 घंटे के अंदर ही ठीक हो जाएगी। लोगों को ये भरोसा हो जाएगा कि भाई वहाँ पर बेड खाली हैं, अगर वो बीमार होंगे तो उन्हें बेड मिल जाएगा, या उनका ऑक्सीमीटर जो उन्होंने दे दिया है अगर उन्हें आवश्यकता पड़ेगी तो ये फ़ोन नंबर है और यहाँ जमा होते हैं, फ़ोन करते ही मुझे ऑक्सीमीटर मिल जाएगा। या जो गैस के सिलेंडर हैं अगर लोग अपने जमा कर दें तो ये उन्हें पता चल जाएगा कि जब उन्हें आवश्यकता पड़ेगी तो वहाँ से गैस का सिलेंडर मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें बहुत आसानी से हो सकती हैं क्योंकि इतनी ज़्यादा दवाइयाँ भारत के अंदर हर घर में पड़ी हुई हैं जिनका इस्तेमाल ही नहीं होता है और लोगों ने खरीद के रखी हुई हैं, वो एक्सपायर हो जाती हैं। हर घर में हज़ार पाँच सौ की दवाइयाँ बेकार हो जाती हैं हर साल। वो दवाइयाँ इस्तेमाल हो सकती हैं, वो दवाइयाँ देने के लिए कोई सेंटर तो हो, कोई जानकारी तो हो। इसलिए मेरा निवेदन है उस सिस्टम से, उन लोगों से कि एक आपातकालीन सेंट्रलाइज सिस्टम बनाया जाए इमरजेंसी का, जिसमें 10, 20, 50 हज़ार लोग पूरे देश में बैठें और दिन रात वो मैनेज करें कि कौन सी चीज़ें कहाँ पर अवेलेबल हैं, कितनी अवेलेबल हैं, किसको कितनी चीज़ की आवश्यकता है। तो आदमी पैनिक से ज़्यादा मरता है, आदमी इस बात से ज़्यादा मरता है कि क्या होगा। उसके दिमाग में जब ये बात आती है कि दवाई नहीं है, बेड नहीं है, ये टीवी वाले, समाचार वाले बेवकूफ़ लोग ज़्यादा प्रचारित करते हैं कि वहाँ ऐसा हो गया, वैसा हो गया, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, तो ना भी होता हुआ हुआ कोई मरीज साधारण बुखार भी होगा, उसको लगता है कि उसे कोविड हो गया और अब वो मर जाएगा। ये ठीक वो स्थिति है कि अगर कोई ऐसा सांप काट के सामने से निकल जाए जिसमें विष ही ना हो और सांप सामने से निकल जाए तो आदमी वैसे ही मर जाता है कि अरे मुझे सांप ने काटा है और जहर मेरे अंदर चढ़ रहा है, और वो सचमुच में मर जाता है। मगर कोई अगर जहरीला सांप भी काट के निकल जाए और उसका पता ना चले कि जहरीला काट सांप काट के गया है, तो आदमी पैनिक में बच जाता है, क्योंकि उसे पैनिक होता नहीं है, उसे लगता है उसे तो वैसे ही कोई चींटी वीटी ने काटा होगा और वो देखता है तो वो बच जाता है। ये एक दिमाग का बहुत बड़ा हिस्सा है जो काम करता है, जो भय पैदा करता है। अगर भय को दिमाग के हिस्से से निकाल दिया जाए तो सारे भारत में कोरोना बहुत जल्दी समेटा जा सकता है, इसको कंट्रोल किया जा सकता है और ये सारा का सारा जो ट्रॉमा है इसको ख़त्म किया जा सकता है। इसलिए एक अच्छा मैनेजमेंट सिस्टम का होना बहुत ज़रूरी है जो इस आपात स्थिति में आपातकाल की तरह से निपटे।
अगर अचानक ही कहीं से कोई युद्ध हो जाए, चाइना युद्ध कर दे या पाकिस्तान युद्ध कर दे या कोई और कंट्री युद्ध कर दे, तब भी तो आपातकाल सेंटर बनते हैं। तो इस महामारी को आपातकाल की तरह लेके हुए, लोगों का सहयोग लेते हुए, लोगों को भरोसा दिलाने के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। ये जो खबरें अखबार में आ रही हैं कि वहाँ पे सब्जी दो रेट में हो गई, वहाँ महंगा हो गया, वहाँ ऑक्सीमीटर डबल रेट में हो गया, ऑक्सीजन का सिलेंडर चालीस हज़ार में हो गया, रेमडेसिविर इतने में हो गई, इससे अफरा तफरी बहुत ज़्यादा लोगों के दिमाग में बन रही है। जो लोग बीमार भी नहीं हैं वो पहले से ही घबरा रहे हैं, हमारा क्या होगा अगर हमें कोरोना हो गया तो। कोरोना हुआ नहीं है, वो पहले से ही पहले परेशान हुए जा रहे हैं। यही सबसे ज़्यादा महामारी का सूत्र है जिससे महामारी फैल रही है। इसको ख़त्म करने के लिए सिस्टम अगर चाहे तो आज मैनेजमेंट करे और आज ही कोरोना ख़त्म होना आवश्यक हो जाएगा, शुरू हो जाएगा। धन्यवाद।